आज कोरुना की वज़न से लोगों में डल सचाया है और डल की वज़से लोग किसी को मिलने जुलने के लिए बना करते हैं और बाहर आने के लिए भी डरते हैं फिल्ड में जब जाएं उसिस करें कि आप जितनी हो सकें उतनी छोटे मिटिंग रहते हैं फिल्ड वर्क के दोरान हमेशा S.O.P. यानि Standard Operating Procedure का पालन करें जब भी आप फिल्ड में जाएं साइनिडाजर मास्क का इस्तमाल उद भी करें और जिनसे आप फिल्ड में मिल रहे हैं उन्हें भी इसका सही से उप्योग करना सिखाए इससे क्या होगा उनमें जागरुता बढ़ेगी और उनका दर्कम होगा पोशिश करें कि जब भी आप गाव या किसी दिन में जाते हैं तो पंच्यात समिती या वहां कि कोई अधिकरूत को सुचित करें ताकि इनके दवरान किसी को दिकत ना है एक फिल्ड वरकर को हमेशा पोशिश करने चाहेगी जब हम फिल्ड पे जाते तब दो या तीन लोगों से जदा लोगों से ना मिले और बन जगा जैसे उनके घर में ना जाए ताकि उनके थ्रू या हमारे थ्रू इन्पेक्शन फैलने की चांस ना हो जब भी आप फिल्ड से वापस घर जाए तो घर पहुच कर अपने वेहिकल को पूरी तरह से सैनिटाइज करें और जो कपड़े आप फिल्ड पर पहन के गए उन कपड़ों को बाके कपड़ों से अलग रखें और अच्छे से नहाने के बाद ही अपने घर परिवार से मिलें पूशिस कीजिए यह इतना हो सके उतना आप टेक्नोलाची करना पुट है कुछ सिंपल ट्रेडिंग्स या समादल भूपाए तो वीडियो कॉलिंग्स प्रेसे की जूम या वार्टसम की फिर्मों नहीं जान करें हो सके तो लोगों को कैसलेस और कॉंटेक्लेस में ट्रंजर्शन के बारे में पताये और खुद भी उनका उप्योग करें देखा जाये तो वी फिल्ड वर्कर्स के लिए एक मौका है जिससे वो खुद को और अपने बेनिफिस्ट्री को टेक्नोलोजी की उप्योग में सक्षम बना सकें थैंक्यू